राम दोस्तों, आज है 25 जून 2024 और आज बहुत अच्छा बारिश हुई है। इस बारिश की वजह के बीच में हम लोग यहाँ खाद चाल रहे थे, जो लगभग साठ सत्तर किलो ही निकला है, ज़्यादा नहीं निकल पाया। आप इसको हमको सूखने के लिए देना होगा, ये सूखेगा तब जाकर फिर सौ दो सौ किलो निकलेगा। ये दूध के मलाई की तरह होता है, जो सूखता है, टाइट होता है, फिर ऊपर से हम लोग काट लेते हैं, केचुआ नीचे चले जाता है। ये दूध की मलाई की तरह है। आप बोलिए कि एक बार में इसे निकालिए तो वो पॉसिबल नहीं है, नहीं तो फिर गीला खाद आएगा, फिर गोबर आएगा, इसी तरह से आएगा। यदि आपको कंटिन्यूस खाद चाहिए तो इसका एक उपाय है कि आप ऊपर से निकालते रहिए। तो पर डे सौ किलो, डेढ़ सौ किलो हमारा प्रोडक्शन है और इसी में हम लोग काम कर रहे हैं। तो आज तो सत्तर अस्सी किलो निकला है, ये बहुत अच्छी बात है। और हमें ऑर्डर भी कंप्लीट करना है और बस भगवान का आशीर्वाद चाहिए कि हमारा ऑर्डर तीन से चार दिन में कंप्लीट हो जाए। और यहाँ बारिश अच्छी भी है तो हम लोग और हम लोग काम क्या कर रहे हैं आपको मैं दिखाना चाहता हूँ। ये हमारा हमारा वर्मी कंपोस्ट का बेड है जो जनवरी महीना में दिए थे। केचुआ तो है लेकिन ज़्यादा मात्रा में नहीं है। और इसको हम लोग उसी जैसा एक तरफा से काट रहे हैं। यहाँ देखिए, आपको सही से दिखाने के लिए हम आपको दिखा रहे हैं। एक तरफा काट के यहाँ से ऐसे करके घुसने के लिए रास्ता छोड़ दिए और यहाँ से हम लोग काटते जा रहे हैं। और इसको हम दो फीट तक गोबर इसको वहाँ से निकल के इसमें भर रहे हैं। ऐसा कोई दिक्कत नहीं है कि इसमें हम लोग भर रहे हैं, क्योंकि केचुओं को हवा चाहिए और जितना अच्छा हवा, प्यारा हवा मिले उतना वो अच्छा ग्रोथ करेगा। तो इसमें क्या था कि दोनों तरफ दीवार है तो शायद हवा नहीं मिल पा रहा होगा, ऊपर ऊपर हवा मिल रहा है। और दूसरी बात है, इधर पश्चिम दिशा है तो इधर से हमारा गर्मी पड़ता है, तो इधर से पत्ता भी हटा रहे हैं। अभी हम लोग उसको लंबा से करके वहाँ तक जाते हैं और फिर इसके बाद हम लोग उसको पत्ता बिछा कर और इसमें कपड़ा बिछा कर इसको झाँक देंगे। तो इसके बाद इसमें भी करेंगे, इसमें भी करेंगे, जैसा जैसा होता जाएगा उसमें करते जाएंगे। इससे क्या होता है, पानी निकासी भी अच्छा हो जाता है और डालने वालने के लिए भी अच्छा है। और एक और चीज़ दिखाते हैं, केचुआ को बढ़ाने के लिए हम लोग यहाँ घोल भी तैयार किए हैं। ये देखिए, तो अभी इसमें गुड़ है, बेसन है, गोबर है, जीवामृत घोल है और एंजाइम है। ये सब मिलाकर हम लोग इसमें छोड़ दिए हैं। तो इसको भी ज़रा अच्छा सा फर्मेंटेशन होने के लिए छोड़ दिए। जब ये हो जाएगा तो फिर इसमें भी डाल देंगे। इसमें डाल देने के बाद केचुआ हड़ा के बहुत अच्छा सा प्रोग्रेस भी कर जाएगा और खाद भी बन जाएगा। तो इस तरह से हमारा काम है और हम चाहते हैं जल्दी से जल्दी खाद बने और घर खाली हो, फिर नया गोबर का आने का लॉट शुरू हो जाएगा। तो इसलिए हम लोग ये काम कर रहे हैं।
तो आज का ये इतना सारा काम है और ये एक दिन में नहीं होता है, ये कंटिन्यू करने से होता है। तो हमारा कंटिन्यू काम चल रहा है, एक तरफ़ गोबर आ रहा है, एक तरफ़ गोबर का हम लोग सेट कर रहे हैं और एक तरफ़ हमारा खाद निकल रहा है। तो इस तरह से हमारा काम चल रहा है। तो इस तरह से तीनों काम चल रहा है, गोबर भी आ गया, ये भी सेट हो गया और वो खाद निकल रहा है। तो हमारा वीडियो आज का यहीं समाप्त होता है। अब हम लोग यहाँ से घर जा रहे हैं और जाकर आराम कर रहे हैं। तो हमारे वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और बस इसी तरह से हमारे वीडियो में बना रहे। जिन्हें भी खाद चाहिए, वर्मी कंपोस्ट चाहिए, हमसे संपर्क करें। लेकिन दस दिन के बाद दे पाएँगे क्योंकि हमारे पास कुछ ऑर्डर है, उसको पूरा करना भी बहुत ज़रूरी है। तो धन्यवाद, सीताराम।